Hello guys, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे NIFTY 50 के बारे में कि मंडे को NIFTY 50 कहाँ ओपन हो सकता है, कौन से लेवल हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं और कहाँ से आपको एक बड़ा मूव देखने को मिल सकता है अगर मार्केट ऊपर की तरफ जाता है तो। फ्राइडे की बात करें तो हमारा मार्केट ओपन हुआ था 17,867 के आसपास, मार्केट ने लो लगाया 17,774, जो कि उसके एकदम नीचे के लेवल से जहां मार्केट बार बार सपोर्ट ले रहा है। इस बात पे आप ज़रूर ध्यान दीजिए। हाई मार्केट ने बनाया 18,000 से जस्ट एक पॉइंट नीचे और वहां से प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली 45-50 पॉइंट के आसपास। अब हम देखेंगे कि फ्राइडे के दिन यूएस मार्केट में क्या हुआ है। अगर हम डाउ जोन्स और नैस्डैक की बात करें तो आप देख सकते हैं डाउ जोन्स लगभग पॉइंट थर्टी थ्री परसेंट ऊपर है और नैस्डैक पॉइंट सेवेंटी वन परसेंट। हमारे आ, आज रिजल्ट भी आया, एचडीएफसी बैंक का रिजल्ट आया, उसके बाद डीमार्ट का रिजल्ट आया। एचडीएफसी बैंक का रिजल्ट बहुत अच्छा है, आपको मंडे को एक अपमूव देखने को मिल सकता है। डीमार्ट के रिजल्ट अच्छे नहीं तो उसमें थोड़ी बहुत गिरावट आपको मंडे को देखने को मिल जाएगी। एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताऊंगा जो शायद किसी ने अभी तक आपको बताया नहीं होगा। आप देखिए ऐसा सोच रहे होंगे, देखिए मार्केट आ गया 17,956, मंडे को मार्केट 50-100 पॉइंट ऊपर जाएगा, देन मार्केट हो सकता है ऊपर की तरफ चला जाए। बट क्या सच में सिनेरियो ऐसा है, उस बात पे हम ज़रूर थोड़ा सा ध्यान देंगे। और एक इम्पॉर्टेंट जो कुछ बोलें कि रिजल्ट बोल लें या फिर एक इम्पॉर्टेंट ऐसी चीज़ है जो हमें कहीं ना कहीं काफ़ी कुछ बता रही है मार्केट के बारे में कि मार्केट क्या करने वाला है आने वाले दिनों में। बट उससे पहले हम क्या करेंगे, उससे पहले हम NIFTY 50 के चार्ट को एनालाइज करेंगे, weekly, monthly and daily chart के बारे में देखते हैं कि क्या सिनेरियो हमें नज़र आ रहा है, हमें किन लेवल्स का ध्यान रखना है। देखिए हर बार मैं आपको बताता तो रहता हूं कि कौन से लेवल इंपॉर्टेंट हैं, कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट नहीं है, बट बहुत सारे लोग नए जुड़ते हैं। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, 96% जनता मुझे नहीं देखती है, सिर्फ 4% लोग हैं 2000 में से जो मुझे कंटिन्यूस फॉलो कर रहे हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को सब सब्सक्राइब करें ताकि मुझे थोड़ा अच्छा लगे और मैं और अच्छा कंटेंट आपके लिए बना के ला पाऊँ। अब जल्दी से हम मंथली व्यू देख लेते हैं कि मंथली व्यू क्या बोल रहा है। सबसे पहले हम लेंगे यहाँ पे स्क्रीनशॉट, देन उसके बाद हम मंथली बात करेंगे कि क्या भैया सिनेरियो नज़र आ रहा है मंथ ऑन मंथ बेसिस पे, क्योंकि वो बहुत बड़ी बात हो जाती है। क्योंकि जो लेवल्स पे मार्केट अभी है ना, अगर यहाँ से गिरता है तो मंथली भी ब्रेकडाउन आएगा एंड वो बहुत बड़ा पैनिक क्रिएट कर सकता है। अब आप देखिए मार्केट है हमारा 18,000 के आसपास, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। आप देखिए ये लेवल है 18,000 के। यहाँ आपको क्या समझ में आ रहा है, मार्केट ने फर्स्ट टाइम ट्राई किया, मार्केट ने ऊपर क्लोजिंग नहीं दी। ये मंथली चार्ट की बात कर रहा हूँ। First time, second time, third time, fourth time, fifth time, sixth time, seventh time, मतलब 7 बार मार्केट ने 18,000 के लेवल को ब्रेक नहीं कर पाया ऑन द मंथली बेसिस। बार बार ऊपर तो गया, वीक में गया होगा, डेली गया होगा, लेकिन जो मंथली क्लोजिंग हुई वो नीचे ही हुई, यानी कि बहुत बड़ा एक रेजिस्टेंस है 18,000 का NIFTY 50 के लिए। इस बात पे आपको रखना है ख्याल, क्योंकि आगे और भी बातें आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी। वहीं पर अगर आप देखेंगे तो पिछले 3 मंथ से मार्केट सपोर्ट भी ले रहा है, जो कि है 18,000 का लेवल, या फिर बोले 17,800 के लेवल, जहां मार्केट हमारा बार बार जा रहा है और सपोर्ट ले रहा है। अगर ये लेवल्स टूटते हैं एंड ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन आता है तो भैया मार्केट अच्छा खासा 500-600 पॉइंट और गिर सकता है। इस बात के लिए आप रेडी रहना, ठीक है, कि अगर ये टूटता है तो और ज़्यादा टूटेगा, वो आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी अच्छा खासा पैसा बनाने की, जो लोग भी ट्रेडिंग करते हैं उनकी बात कर रहा हूँ मैं। अब हम बात करेंगे वीकली बेसिस पे कि वीकली बेसिस पे मार्केट में क्या हो रहा है। सो, अभी हम बात करेंगे वीकली चार्ट के बारे में। तो हमें पिछले 4 वीक से एक चीज़ देखने को मिल रही है, जिस बात पे आप लोग को ध्यान देना है कि मार्केट बार-बार 17,800 के नीचे जा रहा है, बट क्लोजिंग नहीं दे रहा है, क्लोजिंग उसके ऊपर ही हो रही है। ब-, एक और इम्पोर्टेंट बात कि जितनी बार कोई लेवल टेस्ट हो जाता है ना, मैंने आप लोग को पहले भी बताया कि जितनी बार ये टेस्ट हो जाएगा उतना ये वीक हो जाएगा, और अगर वीक हो जाएगा, देखिए जितनी ज़्यादा बार टेस्टिंग होगी, अगर यहाँ से ये ऊपर नहीं जाता है ना, और अगर ये इसको तोड़ देता है 17,760 के लेवल्स जो बड़े-बड़े हैं, तो मार्केट बड़ा पैनिक दिखा सकता है, क्योंकि टेस्टिंग बहुत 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 बार हो चुकी है इस चीज़ की, तो उतना ही ज़्यादा ये वीक होता जा रहा है। यहाँ पर बायर्स तो हैं, जब भी मार्केट 17,800 के आसपास जाता है वहाँ बाइंग तो इसको मिलती है, लेकिन जो बाहर के बंदे हैं, जो अट सत, जो 18,000 के ऊपर सेलिंग कर रहे हैं ना, वो इतने हैवी हैं, इतना ज़्यादा लार्ज वॉल्यूम पे हैं कि हमारा मार्केट उसके ऊपर निकल ही नहीं पा रहा है। अगर इसको निकलना है तो डी I I को बहुत अच्छी बाइंग करनी पड़ेगी, रिटेलर को बहुत अच्छा इसमें अपना इनपुट देना पड़ेगा, तब ये कहीं ऊपर जा पाएगा, या फिर हम बोलें कि 18,250 के लेवल्स के ऊपर मार्केट जा पाएगा। ये हो गया हमारा वीकली ओवरव्यू कि पिछले 4 वीक से हमें नीचे के लेवल पर सपोर्ट मिल रहा है, बट ये उतना ही ज़्यादा वीक होता जा रहा है। जब ये टूटेगा तो हमें बड़ा पैनिक क्रिएट होता हुआ दिखेगा। अभी हम बात करेंगे थोड़ा डेली चार्ट के बारे में। डेली चार्ट पे जाने से पहले आपको एक और बात बताऊंगा, जो इस वीक का कैंडल बना है ना, वो उसको बोलते हैं डोजी कैंडल। डोजी कैंडल का मतलब है मार्केट इस वीक जहां पर शुरू हुआ था वहीं पर एंड हुआ है, ना तो इसमें बायर्स जीते हैं ना सेलर्स जीते हैं। तो आ-, ये वाला जो वीक है वो डिसाइड ही नहीं कर पाया कि मार्केट को जाना किधर है।
अब जो आप देख रहे हैं ये हमारा डेली चार्ट। डेली चार्ट में बहुत ही अच्छी कैंडल बनी है पिछले फ्राइडे की एंड, जो हमें कहीं ना कहीं ये बता रही कि मार्केट मंडे को 18,000 के ऊपर ओपनिंग दे सकता है, 40-50 पॉइंट ऊपर। बट इंपॉर्टेंट वापस से यही हो जाएगा कि क्या मार्केट सस्टेन करेगा वो लेवल्स को। सबसे इंपॉर्टेंट बात है, अगर मार्केट को 18,000 के ऊपर निकलना है, मंडे को निकलेगा, मोस्ट प्रोबेबली मार्केट 18,000 के ऊपर जाएगा, लेकिन जो एंडिंग होगी ना मार्केट की वो इंपॉर्टेंट हो जाएगी कि मार्केट 18,000 के ऊपर रुका है। अगर रुका है तो आपके लिए एक टारगेट ओपन हो जाएगा 18,150 का, जहां तक फिर मार्केट वापस से जा सकता है। मैंने कुछ टाइम पहले ही आपको बताया था, एक बार अपने आप से जाके देखना, 15 मिनट की कैंडल लगाना, जहां आपको दिखेगा 18,150 के आसपास एक रेजिस्टेंस है और उसके बाद 18,250 का एक बड़ा रेजिस्टेंस है। इसको तोड़ेगा देन हम 18,500 के लेवल्स देख पाएंगे। लेकिन अगर मंडे को हमारा मार्केट 18,000 के ऊपर क्लोजिंग दे देता है या फिर 15 मिनट की कोई एक कैंडल 18,000 के ऊपर क्लोज होती है तो हम थोड़ा सा मूव दे, देख पाएंगे। लेकिन इंपॉर्टेंट वही है कि सेलर्स बहुत हावी है, वापस से नीचे ना आ जाए। अगर 18,000 के नीचे क्लोजिंग देता है एंड आते आते तो कहीं ना कहीं थोड़ी वापस से टेंशन हो जाएगी कि मार्केट वापस से कहीं 17,800 की तरफ तो नहीं जा रहा है। वापस आपको बता देता हूँ, बड़े टाइम फ्रेम की बात करें 17,760 एक लेवल है, 17,760 से 17,800 ये एक लेवल है। अगर इसके नीचे मार्केट डेली क्लोजिंग देता है 17,760 तो फिर बड़ा पैनिक आएगा। ऊपर की बात करें तो 18,250 यहाँ से हमें रैली देखने को मिलेगी, बट क्या आएगा वो टाइम, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब एक आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताऊंगा जो बाकी लोग शायद डिस्कस नहीं कर रहे होंगे, जो मैं आप लोगों से डिस्कशन करना चाहता हूँ। सो आप लोग देख सकते हैं ये है मनी कंट्रोल का साइड। यहाँ पर हमारा इस पूरे मंथ का डाटा है FII DI की बाइंग और सेलिंग का। ओके, अब आप देखेंगे 2 जनवरी को मार्केट में FII ने सेलिंग किया 200, फिर 600, फिर 2500, फिर 1500, फिर 2900। तो ये बड़ा बड़ा जो इन्होंने सेलिंग किया है ना इस जनवरी के मंथ में, जो कि टोटल बैठता है 13 दिन का 17,400 करोड़। अब आप बताइए अगर FII इसमें से निकल रहे हैं इंडियन मार्केट से तो कैसे इंडियन मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा। पिछले मंथ की बात करें तो टोटल सेलिंग जो थी वो सिर्फ 14,000 करोड़ की थी एंड अब अभी इस टाइम पर 13 दिन में ही 17 से 18,000 करोड़ सेलिंग हो चुकी है। तो ये कहीं ना कहीं एक टेंशन वाली बात है जिस वजह से हमारा मार्केट एक रेंज बाउंड घूम रहा है। FII DI क्या कर रहे हैं, DI सिर्फ सपोर्ट कर रहे हैं मार्केट को। जो हमें बार बार दिखता है ना कि 17,800 पे बाइंग आ रही है, बाइंग आ रही है, वो यही लोग हैं या रिटेलर लोग हैं जो कहीं ना कहीं पुश दे रहे हैं मार्केट को उस लेवल से नीचे ना गिरे। लेकिन जिस तरह की FII की सेलिंग है वो मुझे बता रही है कहीं ना कहीं कि मार्केट नीचे जा सकता है, बहुत पॉसिबिलिटी है मार्केट के नीचे जाने की। तो ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान में रखिए कि FII ने एक भी दिन बाइंग नहीं की है जनवरी के मंथ में। ये आपको पैनिक दे सकता है, ये आपको सोचना पड़ेगा। सो यस, इस वीडियो के लिए बस इतना ही। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को कुछ भी अच्छा लगा है और आप लोगों को आगे ऐसी वीडियोस और देखनी है तो प्लीज़ इस वीडियो को आपको लाइक करके देना है, एक सपोर्ट करिए, because नया चैनल है, नए चैनल पर सपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आप लोग को कोई भी कमेंट है तो आप मुझे, आपका कोई भी डाउट है वो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मैं सबको आंसर करता हूँ। आपके कोई भी लेवल से किसी भी स्टॉक में तो ज़रूर पूछिए मेरे से। मिलते हैं एक नए वीडियो में कल, तब तक थैंक यू।